नमस्कार मैं हूँ अनील और आप देख रहे हैं MNC News उत्तर प्रदेश राज करमचारियों को लगातार कई सालों से अपनी पुरानी पेंसन बहाली की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं वहीं पिछले दिनों सरकार के आस्वासन पर कुछ माहत तक अपना परदसन अस्तगित किये रहे लेकिन इसके बाद भी कोई नतीजा नहीं निकलने पर राज करमचारी एक बाद फिर से सरकार के खिलाप भी गुलफूग दिये हैं इसी क्रम में आज गाजीपुर के पिकास बहुन पर जन्पत के कहीं व्याके करमचारीयों ने अपनी पुराने पेंसन बहाली की मांग को लेकर धर्ना दे रहे हैं जबकि धर्ना को लेकर सरकारी से बिपल करने के लिए ये की पूरूई धारा एक चुचब वाली के साथ यसमा लगाने की बात कर रही है लेकिन सरकार के इसे एसमा लगाने वाली बात को दर्किनार कर करमचारियों ने आज सुबह से ही अपने अपने कारियों का बहिसकार का प्रानिप पेंसन बहाली की मायं को लेकर गरद रहे नेताओं ने बताया कि अगर सरकार किसे भी करमचारी एक खिलाप यसमा लगाती है तो फिर सरकार इसका गंभी पड़ा भुगतने को तयार रहे खिलापी से शुब्ध हो करके सरकार ने हमें बिवस कर दिया है हर्ताल में जाने के लिए हम इसके लिए चरणबधा अंदुरा लगातार अगस्त से ही चला रहे हैं मानी मुख्यमंत्री की आस्वासन पर दो महिने के लिए स्थकित की गई थी मुख्यमंत्री ने कहा था कि हमारी कमेटी जी रिपोर्ट देगी हमापकी पेंसन लागू कर देंगे लेकिन न Awkar Sahaワहूं और सरकार की वादा खिलावी से शुब्द हो करके हमें हुम्हें हर्ताल पैना पड़ा है हमारी एक सुत्री मांगे पुरानी प отно सिन बहाली की और जब तक हमारी प GNC बहाल नहीं होती है हम मानने वाले नहीं है, सरकार की एस्समा और बंदर खुरकी से हम ड़ने वाले नहीं है इस बार हम लोगों की जीवन बरण का प्रस्ट्न हो गया है हम इसा पर आर पार की लड़ाई लड़के बाने अगर इसमा लगता है तो सारे करमचारी की रपतारी देंगे लेकिन हम यह जानते हैं कि सरकार बैट-फूट पर आए कि कल आज मुझ को आना ही आना है परिशा बरिश्चार होने जा रहे हैं लोग सवाचुनाओका बरिश्कार हम लोग करने जा रहे हैं जतनी सारी आवस्चत सब्सक्राइब हो जाएंगी एक तरफ राज करमचारी कई विवागों का समर्तन होने का दावा कर रहे तो दूसरी और को सागार विवाग ने जिलादिकारी को पत्र लिखकर इस धरने से अपने को अलग होना बताया है